हमारा जो माइंड है ना, वो जादूगर है, जादूगर कि बार बार घूमता है और हमें बड़े ज्ञान की बातें बताता है। और ये ज्ञान की बातें इसलिए नहीं बताता कि ये हमसे कुछ बड़े बड़े काम करवाना चाहता है, ये ज्ञान की बातें हमें इसलिए बताता है कि हमें बड़े बड़े काम करने से दूर रखना चाहता है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। मेरे सामने है एक फेसबुक की पोस्ट जिसमें किसी ज्ञानी भाई ने ज्ञान की बात लिखी है। वो लिखी है कि distraction leads to procrastination, distraction से प्रोक्रेस्टिनेशन होता है, procrastination leads to no action, procrastination से नो एक्शन की स्थिति में बन जाते हैं आप, और नो एक्शन से आप डिससेटिस्फैक्शन की स्थिति में बन जाते हैं। बहुत सही बात कही है, बिल्कुल सही बात कही है, क्योंकि जो भी कहा है भाई ने बिल्कुल सही कहा है, बिल्कुल सही कहा है। बट इस सही में एक सीक्रेट छुपा हुआ है कि इस सही की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि ये सही जो कहा है ये सब कुछ गलत कर रहा है, ये सब कुछ गलत कर रहा है। प्रोक्रेस्टिनेशन की बात हो रही है, डिस्ट्रैक्शन की बात हो रही है, डिससेटिस्फैक्शन की बात हो रही है, यानी उन सब चीज़ों की बात हो रही है जिनकी आवश्यकता नहीं है, और उसकी बात नहीं हो रही जिसकी आवश्यकता है। आपको बात होनी चाहिए focus. Focus leads to action taking, action taking की बात हो रही है। Action taking leads to results, results की बात हो रही है। Results lead to accomplishment, accomplishment की बात हो रही है। Accomplishment leads to happiness, prosperity. तो मैं ये क्यों बोलूं distraction leads to procrastination, leads to no action, leads to dissatisfaction? मैं ये भी तो बोल सकता हूं focus leads to action taking, action taking leads to results, results lead to accomplishment, accomplishment leads to happiness. तो वहां पर कितने Powerful Words मैं यूज कर रहा हूं और कितना बढ़िया इम्पैक्ट पढ़ने वाले पर, सुनने वाले पर जाने वाला है, राइट? तो अपने वर्ड्स को चूज कीजिए केयरफुली कि क्या हम बोलने वाले हैं, ज़िंदगी में बहुत बड़ा फ़र्क पड़ने वाला है इस चीज़ से, right? Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में।